नमस्कार सक्स्रियकाल आदाब स्वागत है आप सबका इस शो में इसका नाम है सुहाना सफर विद अनू कपूर सिर्फ 92.7 बिग एफम पर गुजरे हुए वक्त में जो साथ हमारा निभाया है मकबूल किया है, कुबूल किया है हमें हमारे प्रोग्राम को इसके लिए मैं बहुत शुक्र उजारू करम नवाजिस शुक्रिया महरबाने किस्से हैं, कहानिया हैं, दास्ताने हैं, नगमे हैं, गीत हैं और इनी गीतों के जरिये, इनी कहानियों के जरिये कुछ यादे हैं कुछ लोगों की यादें, कुछ ग्रेट लोगों के नाम, लेजन्स को सलाम करते चलते हैं, तो शुरुआत करते हैं, बिमल्दा का जन 12 जुलाई 1909 में सुआपुर बेंगौल में हुआ था, ये सुआपुर अब भारत में नहीं है, बांगला देश का हिस्सा है, पिताजी गा जाने के बाद आर्थिक हालातों का मुश्किलात का सामना करना पड़ा, परिस्तितियां बदल गई, जिनकी वज़ा से इनके गाउं और घर से बेघर कर दिया गया, भटकते भटकते बालक बिमल कोलकत्ता आ गया, और यहां उन्होंने संगर्ष करते हुए, as a camera assistant काम करना श फिल्मों से उनका रिष्टा तब जुड़ा, जब बंगाल के मशूर डिरेक्टर पी सी बरुआ ने बिमल दा को पब्लिसिटी फोटोगरफर के तौर पर साइन कर लिया, जिनकी बनाई देवदास धूम मचा रही थी, कुछी समय बाद बिमल रॉय उस वक्त के सबसे स्टार कैमरमन नितिन बोस के असिस्टन बन गए, यहीं से उन्हें लाइटिंग और ब्लॉकिंग, फ्रेमिंग की समझ होने लगी, जल्दी ही बिमल दा एक इंडिपेंडन्ट सक्सेस्फल कैमरमन भी बन गए, और डिरेक्टर बनने से पहले उन्होंने एज अस सिनमाटाग स्ट्रफर दस फिल्में की, फिर मिली उन्हें पहली बंगला फिल्म उदेयर पाथे, यह साल था 1944, 1945 में दूसरी वर्ल्ड वार के बाद कोलकता का न्यू थेटर बंद हो गया, तो बिमल रॉय भी कोलकता से मुंबई शिफ्ट हो गया, यहां वो बॉम्बे टॉकी से जुड की जिसका नाम था मा, मा सक्सेस्फुल नहीं रही, दादा ने बॉम्बे टाकीस छोड इंडिपेंडेंट फिल्म प्रडक्शन कंपनी की स्थापना की और नाम रखा गया, बिमल रॉय प्रडक्शन, और यहीं उन्होंने निर्मान आरंब किया, फिल्म दो बीघा जमीन का, दो बीघा जमीन, लेजन्डरी डिरेक्टर वित्तोरिया दिसिका की फिल्म, बाइसिकल थीफ से इंस्पाइड थी, फिल्म को दर्शकों ने खुब सा राहा खुब पसंद किया, और यहीं से शुरू हुई एक लेजन्डरी डिरेक्टर बिमल रॉय की कहानी, यह कहानी आप जानते हैं, दो बीघा जमीन की कहानी किसने लिखी थी, यह कहानी भी लिखी थी, शौलिल चौधरी ने, इससे पहले यह फिल्म रिक्षावाला के नाम से बेंगौली में बन चुकी थी, जब बिमल रॉय ने इसे हिंदी में बनाने का मन बनाया, तो उन्होंने सलिल च चादी हो रही थी, जिसमें लिखा था, Mr. Bimal Roy wants to meet you, अपनी कहानी पे बनाये सल्दा के गीतों ने, इस सामजिक फिल्म को और भी मारमिक बना दिया, आशा जी हमार साथ फोन पर हैं, आशा जी नमस्कार, मैं अन्नू कपूर बोल रहा हूं, नमस्कार, कैसे हैं आप, बस आप पैदा हूई थी, आशा जी, मैं बंबई में पैदा हूई थी, अच्छली किसी को पता नहीं है, लेकिन माइ मदर वस अ फ्रीडम फाइटर, वाँ, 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 तो, अशा जी क्या नाम था अम्मी का, उनका नाम सुधा था, सुधा पारेक, और पिता जी का प्रीडम नाम? बचुभाइ पारेक, यह हुआ कि माइ माँ अच्छली का फ्रीडम फाइटर, वाँ, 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 तो, वो लीड कर एड़ी प्रोसेशन, और मैं अंकल सौर मेरे चाशले हूँ को देखा कि यह फुली प्रेग् तो मामी ने एंकरेज किया डान्स के लिए ये हमने मामी ने देखा कि मज़े डान्स का बहुत शॉक था म्यूजिक बच्टाट और मैं डान्स करती थी तो प्रेमनाज जी ने मुझे देखा डान्स करते हुए इनके चार्टेड अकाउंटेंट के घर पे तो उन्होंने कहा कि ये लड़की तो बहुत अच्छा डान्स करती तो वो अपना इनको बीना राई जी को ले आए बदुबाला जी को ले आए किसे खुछ लड़की को डान्स करते हुए तो हमारे स्कूल का फंक्शन था तो ममी ने कहा कि प्रेम नान्सी से कि आप आई एज चीव गैस तो उन्होंने कहा कि मैं एक ही शर्ट पर आऊंगा अगर आशा डान्स करेगी तो अब मुझे डान्स को कुछ आता नहीं था तो ममी बचारी घवराए बोले अब क्या करूँ तो बोले हाँ हाँ ये डान्स करेगी तो मुझे लेक मोहनलाल पांडे के पास ले गए और कहा कि भाया एक आईटम इसका फिक्स कर दो वो कथक सिखाते थे तो उन्होंने कहा कि इसको पास दस दिन थे तो कहा कि इसको जल्दी से एक आईटम फिक्स कर दो ताकि ये स्टेज पर डान्स कर सके और इस तरह से मेरा डान्स का करियर शुरू हुआ तो आपने स्टेज पर परफॉर्मेंस प्रोफेशनली भी करना शुरू कर दिया था? हाँ बहुत शोज किये मैं फिल्म स्टार बनने के बाद भी मैंने स्टेज शोज चालू रखे थे मैंने तीन चार बड़े बड़े बैलेस्ट बनाए है गुरुदत ने बाजी डिरेक्ट की बाजी बनी बाजी हिट हुई और बाजी के सफलता के बाद गुरुदत ने भी अपने प्रड़क्शन हाउस की स्थापना कर ली बाजी की खुबी ये थी कि बाजी एक थ्रिलर फिल्म थी की अपनी कहानी थी और जो किसी हॉलिवुड फिल्म से इंस्पायर नहीं थी ओरिजिनल प्लॉट इस फिल्म ने हिंदी फिल्मों में ऐसी फिल्मों के चलन को बढ़ावा दिया इसके बाद गुरुदत ने बाज और जाल फिल्में भी बनाई पर इन फिल्मों को वो सफलता न की बड़ी सिंगर्स के तौर पर किया जाता था गुरुदत ने आरपार के सब्जेक्ट पर काम करना शुरू किया इस फिल्म में शामा पे फिल्माए तकरीबन सभी गीत गीता रॉय निगाए थे और यहीं से गुरुदत के जीवन में गीता रॉय की नई प्रीत का उन्वा परवान शुरू हुआ इन दोनों का प्यार परवान चड़ने लगा और जल्दी ही इन दोनों ने शादी करने का फैसला कर लिया उन्हीं दिनों गुरुदत को एक बहुत हलकी और छिछोरी बात बार बार सुनने को मिल रही थी वो यह कि गुरुदत गीता रॉय से सिर्फ इसलिए शादी कर रहे हैं ताकि उनको फिनेंशल सेक्यूरिटी मिल सके क्योंकि इस वक्त तक फिल्म इंडिस्ट्री में गीता राय का मुकाम गुरुदत से बहुत उचा था सुअभिमानी गुरुदत को ये बात बहुत नागवार गुजरी और उन्होंने गीता रॉय से कहा कि वो गाना छोड़ दें गीता उनकी मनाह स्तिती समझ गई थी और उन्होंने भी कुछ समय के लिए अपना संगीत अपना गीत कुर्बान कर दिया अपने प्रेमी के लिए शादी हुई गुरुदत की आर पार भी बहुत बड़ी हिट रही और धीरे धीरे सब ठीक हो गया गीता रॉय बन गई गीता दत और उन्होंने गुरुदत के कहने पर वापस गाना भी शुरू कर दिया जानते हैं दोस्तों गुरुदत की आखरी फिल्म तक गीता दत ही उनकी फिल्मों की लीड सिंगर रही आपको ये जान के ताज़िब होगा कि गुरुदत बैनर में लता जी के दो या तीन ही गीत हैं एक गीत जाल में ये रात ये चांद नी फिर कहां सुन जाल देंगी दासता इस गीत का सैड वर्जन लता मंगिशकर ने गाया जाल फिल्म में एक तो ये गाना लता मंगिशकर का और दूसरा चौदवी का चांद में गाया बदले बदले मेरे सरकार नजर आते हैं मदर इंडिया मुझे जीने दो आमर पाली इस तरह के रोल में दत साहब की जो इमिज थी वो एंगरी यंग मैन की थी हमिताब बच्चन से पहले हमारी फिल्मों का एंगरी यंग मैन दरसल सुनील दत था मुझे जीनद्व का जो ठाकू है अगर आप सरक और से देखेंगे वो काला टीका और वो नशे से रंगी हुई आखें दबंग आखें वो इसके बाद नजाने कितने लोगों न आखों को और टीको कौपी किया है तब तक ये उनकी इमेज थी अब आये उनकी जिंदगी में बी आर चोपड़ा चोपड़ा साहब ने इने पहली बार कास्ट किया एक ही रास्ता में जिसमें उन्होंने मीना कुमारी के पती की भूमिका निभाई थी इसके बाद बी आर ने इने साधना, गुमराह, वक्त, हमरास जैसी सेंसिटिफ फिल्मों में कास्ट किया जो इनकी एंगरी यंग मैन या डाक साइड इमिज से बिलकुल अलगते बिलकुल कॉन्ट्रास्ट का रोल किया उन्होंने बी आर की इनी फिल्मों ने दूसरे डिरेक्टर और प्रोडूसर्स को दिखाया कि सुनील दत क्या कर सकते हैं उन्होंने भी सुनील दत को रोमेंटिक और पारिवारिक फिल्मों का हिस्सा बना दिया सुनील रत ने जहां मिलन और चराग जैसी रुमेंटिक फिल्में की वहीं उन्होंने पारिवारिक फिल्मों में खांदान की महरबान, दर्पन और हम हिंदुस्तानी कॉमेडी फिल्में भी की एक फूल चार काटे और पड़ोसन का भोला कौन भूल सकता है? मैंने कहा था कि मैं बताऊंगा जो रफी सहाब के जमाने में ही रफी सहाब का एक कंटेंपरी सिंगर रफी सहाब को अपना गुरू मानते थे बिलको सही बात है महेंदर जी देखिए महेंदर जी को भी मैं ग्रेट आदमी मानता हूँ कहानी यह है कि जब वो छोटे थे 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 एक लड़का अपनी क्लास में अपनी कॉपी पे महम्मद रफी लिखता हुआ पकड़ा गया हाँ जी गुरू जी ने टीचर जी ने पिटाई कर दी पर जब इस लड़के के दोस्त ने इस लड़के की रफी सहाब के लिए दीवानगी देखी तो वो किसी ना किसी तरह अरेंज करके इस लड़के को रफी सहाब के घर ले गया रफी सहाब इस लड़के से मिले और लड़के की काफी रिक्विस्ट के बाद रफी सहाब ने इस लड़के को अपना शागिर्द बना लिया और उसे गाने के साथ साथ हार्मोनियम बजाना भी सिखाया इस लड़के को अपने साथ स्टूडियो ले जाते हैं हर चीज की तालीम दी आगे चलके ये लड़का रफी साहब के साथ ही सिंगर बन गया उनके रहते हुए ये इस्टैबलिश सिंगर हो गया और ये इस्टैबलिश सिंगर बहुती विनम्र, बहुती सौफ्ट स्पोकन अनादर ग्रेट सिंगर महिंदर कपूर जी महिंदर कपूर रफी साहब को क्या मानते थे ये आपको इस किस्से से पता चल जाएगा जो मैं सुनाने जा रहा हूँ एक बार महिंदर कपूर का लंदन में शो था रफी साहब के दो बेटे लंदन में ही थे शो देखने आये रफी साहब के बेटों न भी महिंदर कपूर को वही अदब वही इज़त वही रिस्पेक्ट दी जो उनके फादर प्यार महिंदर जी को दिया करते थे शो स्टार्ट हुआ इंटर्वल के बीच में सिक्योरिटी ने आके महिंदर कपूर को बताया कि दो यंग्स्टर्स आप से बिल्ला चाते हैं महिंदर कपूर ने कहा कि बुलवाईए किसी तरह से दो फूलों की मालाएं अरेंज की गई शो दुबारा स्टार्ट हुआ महिंदर कपूर जी ने अनाउंस किया कि मेरी कितनी खुशकुस्मती है कि महम्मद रफी सहाब के मेरे गुरू के दो बेटे यहाँ पे बैठे हुए है मैं चाहता हूँ कि वो दोनों बेटे बराय महरबानी स्टेज पे तश्रीफ लाएं रफी सहाब कि जब दोनों बेटे स्टेज पे पहुँचे तो ग्रेट महिंदर कपूर ने यह महिंदर कपूर का बड़पन है यह महिंदर कपूर की ग्रेटनेस है कि उन्होंने रफी साहब के दोनों बेटों के पैर चुए दोनों बेटों के पैर चुए दोनों लड़के असमंजस में पड़ गया उन्होंने का अंकल हम आपके बेटे जैसे है महिंदर कपूर ने का नहीं बेटा आप मेरे गुरु के बेटे हो गुरू का बेटा गुरू होता है ये देखिए आप महेंदर कपूर की ग्रेटनेस देखिएगा मुनोच कुमार ने इरादा ठान लिया अपने करियर की सबसे विशाल और महंगी फिल्म बनाने का फिल्म का नाम था क्रांती लंबी चौड़ी कास्टिंग थी शेशी कपूर थे शतुरगन सिना थे हेमा मालिनी थी परवीन बावी थी और उनका एक खाब पुरा हो गया जब उन्होंने थेस्पियन एक्टर दिलिप कुमार को साइन किया फिल्म करांती के लिए ये अपने समय की बहुत बड़ी फिल्म थी और दिलिप कुमार ने काफी अरसे के बाद शायद एक दो साल के बाद कह सकते हैं कि एक किसी फिल्म का सब्जेक्ट पसंद आ गया या मनोज कुमार ने इससे पहले आदमी फिल्म में काम किया था साथ, लेकिन पहली बार डिरेक्ट करने का मौका उनको मिला और उन्हों तो ने दिलीब कुमार को कन्विंस कर लिया ये फिल्म करने के लिए काफी बड़ी फिल्म थी आप महमाने हमारे सीनियर अक्टर हाथ से अभी निता श्री बीरबल जी स्वागत है बीरबल जी आपका अजमीर मता आप भी तो थे करांती में मुझे वो जिन्दगी बार नहीं बूले गए जो काम किया है मैंने उस फिल्म का जब दिलीब साब का पहला शाट लगाया कोई बड़ा लंबा शाट ट्राली शाट था मेरा खाला पांच सो फूट लंबा शाट होगा कम से कम तो वो शाट जब लगाया तो दिलीब साब ने का मनोज I want to see यार ये ठूर कैमरा है कि क्या शाट तुम ले रहे हो तो मनोज साब ने का ठीक आप देखिए तो दिलीब साब कैमरे को उपर चले गए और मनोज साब दिलीब साब की जगाबे खड़े होके पुरा परफार्मेंस दिया उस शाट को देखने के बाद पंदरा मिनट तक मनोज की पीट थब थब खाई करता मनोज तु यार बहुत मुच्छ चला गया है और दिन मुझे आज भी याद है कि बहुत तारीफ की मुच्छ उनका एज डिरेक्टर उसकी तारीफ हुई है मेरे ख़ल उस फिल्म से ज़्यादा किसी की नहीं है जी एज डिरेक्टर उनने नई नई उचाईयों कुछ हुआ और कुछ भी हो अपने एक विशह को सामने लाकर समाज को एक संदेश बिल्को सही बोल रहे हैं समाज को संदेश देने वाली फिल्म में बनाई है और और भी आप कुछ एक चर्चा के दौरान कुछ बता रहे थे कि आप आपने कितने रुपे मिले थे आपको करांती में करने के जब हमें फिल्म के लिए बलाया गया कि मुझे में बोला जिए इनफार्मर का रोला तुमारा और पेंटल का और मेरा एगरिमेंट था आठ हजार का और पेंटल का था बारा हजार का अभी हमें का जिए यह साथ-ाठ दिन का काम है और पहला ही जो सेट लगा उसमें हमारा बारा दिन काम हो गया तो मैंने का यार और हमें चेक मिला पांच सो रुपे गा और पेंटर को मिला साड़े साथ सो गा पर उसके पता लगा कि उस फिल्म में हमने कोई डेड़ दो सो शिफ्ट की होंगी और एंड में हमने इसाब लगाया तो पेंटर ना हिसाब लगाया कि बेरको तो पड़ा भई पेंटी सर्वे पाड़े मैंने का बेरको सिरफ बीस रवे पाड़े क्योंकि कन्वेस भी हमारा अपना था फिल्म तो मैं जिन्दगी बार नहीं भूलूंगा लेकर इतनी महान फिल्म थी और मनुष साब का मैं शुकर गजार हूँ कि मैं जिन्दी हर फिल्म में उन्होंने काम दिया सुनते रहिए रेडियो का नमबर वन शो सुहाना सफर विद अनुकपूर सिर्फ 92.7 बिग एफम पर